नमस्ते, आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे कि 12 मीटर में कितने फुट होते हैं और इसके बारे में आपको हम काफ़ी अच्छी जानकारी देने वाले हैं। मतलब वीडियो जो है वह आपके लिए काफ़ी अधिक उपयोगी रहने वाला है। इस कारण से दोस्त वीडियो को लाइक करते हुए चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आइए वीडियो को शुरू करें और हम सबसे पहले बात करते हैं कि दोस्त 12 मीटर में कितने फुट होते हैं। दोस्त 12 मीटर के अंदर उनचालीस पॉइंट तीन सात ज़ीरो ज़ीरो आठ फुट होते हैं, मगर 12 मीटर के अंदर उनचालीस पॉइंट तीन सात ज़ीरो ज़ीरो आठ फुट होते हैं। इतनी ही जानकारी आपके लिए काफ़ी नहीं है, क्योंकि जब तक आप यह नहीं जानते कि हमने कैसे निकाला कि 12 मीटर के अंदर उनचालीस पॉइंट तीन सात ज़ीरो ज़ीरो आठ फुट होते हैं, तो आइए इसे निकालना सीखें कि कैसे 12 मीटर के अंदर उनचालीस पॉइंट तीन सात ज़ीरो ज़ीरो आठ फुट होते हैं। तो आइए इसे निकालें। अगर आप 12 मीटर में उनचालीस पॉइंट तीन सात ज़ीरो ज़ीरो आठ फुट होते हैं ये निकालना चाहते हैं तो इसके लिए आपको सबसे पहले कुछ बातों के बारे में पता होना चाहिए, जैसे कि एक मीटर में कितने फुट होते हैं। नंबर दो, 12 मीटर को फुट में बदलने के लिए क्या करना होगा। तो आइए पहले इन दोनों के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले आपको याद रखना है कि बच्चों एक मीटर के अंदर तीन पॉइंट दो आठ ज़ीरो आठ चार फुट होते हैं, यानी एक मीटर बराबर तीन पॉइंट दो आठ ज़ीरो आठ चार फुट। इसका मतलब है कि अगर आपके पास एक मीटर लंबा कोई कपड़ा है तो वह असल में तीन पॉइंट दो आठ ज़ीरो आठ चार फीट लंबा होता है। अब हम बात कर लेते हैं कि 12 मीटर को फुट में बदलने के लिए क्या करना होगा। अगर आप 12 मीटर को फुट में बदलना चाहते हैं तो इसके लिए आपको 12 मीटर को तीन पॉइंट दो आठ ज़ीरो आठ चार से गुणा करना होगा, क्योंकि एक मीटर बराबर तीन पॉइंट दो आठ ज़ीरो आठ चार फीट होते हैं। और आप जब तीन पॉइंट दो आठ ज़ीरो आठ चार को बारह से गुणा कर देंगे तो 12 मीटर में कितने फुट होंगे यह आ जाएगा। तो आइए इसे निकालें। बारह इंटू तीन पॉइंट दो आठ ज़ीरो आठ चार बराबर उनचालीस पॉइंट तीन सात ज़ीरो ज़ीरो आठ फुट। यानी दोस्त जब हम 12 को तीन पॉइंट दो आठ ज़ीरो आठ चार के साथ गुणा करते हैं तो उनचालीस पॉइंट तीन सात ज़ीरो ज़ीरो आठ फुट आते हैं। और यह बताते हैं कि 12 मीटर के अंदर उनचालीस पॉइंट तीन सात ज़ीरो ज़ीरो आठ फुट होते हैं। आशा करते हैं कि आज का ये वीडियो आपके लिए उपयोगी रहा होगा। अगर आपको अभी कुछ पूछना हो तो कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।